असाम लेकुम क्लास कैसे आप सब ठीक हैं ओके आज का वक्त थोड़ा सा डिफिकर्ट है का राइट करना आप सबने वह थोड़ा सा मुश्किल है आप सब को उसके लिए समझने के लिए अपना लेक्चे बहुत अच्छी तरीके से क्लेर करें और देखे के टीजर आपको कैसे बताती है इजी वे के साथ मैं आपको राइट करना सिखाऊंगी उसके लिए आपका सुनना बहुत जरूरी है आज हम राइट कर रहे हैं का काइट आपकी बुक पर फेंड है का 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 काइट फर्स्ट अफ और यू केन मेक टिक आप सब को टिक में करना आता है लाइक देश देन गो डाउन गो डाउन विच अलाइन यहां तक का स्टेप आप सबने बा और फार राइट करने तक किया हुआ है अब हमने क्या करना है कि जहां पर स्लाइट लाइन दोनों एक दूसर को क्रॉस करी है इस पोईंट के उपर हमने मेक करनी है आई आई का मीन आई एक करना है और पिर इसी पॉइंट युझ को कर देना है अधिक क्लिशेंगा का कर फेंद है का काइट आ काइट वह ड्रॉप काइड इसके भी लावा का कर फेंद है काट की काग किंग भी होता है और की से आप सब लोग ओपन करते है काग काईट Now draw the lines One line Second line Third line Last line is Four line One slant line Second slant line One slant line Second slant line Okay class काग राइट के ने क्ले में चाहिए First, Second and Third Means to say हमें first three lines आइए Last line हमें नहीं चाहिए आपका first step tracing का tracing तो आप सबको बहुत अच्छी करनी आ गी है Put the budget on first dot Join the second dot Third Four Five Six Go down Seven Eight Nine Ten Make a eye Slant line And then leg Out It will become काग Next step है आपका One dot Two dot Three dot And four dot अब इस step को आपने दिहान से देखने है First of all हमने make करना है Tick Like this Round करेंके Line के उपर trace करेंगे Like this फिर अब हमने इस point से इस dot पर जाना है उसकी eye में करनी है Line के साथ टच करना है फिर वहीं पर eye को close करना है फिर इस point से हमने slant line में करनी है और फिर इस corner से हमने लगको Out कर देना है तो यह बन जेगा का Without slant line Make a take Round Slant line Eye Slant line And then leg out Do not write like this It is wrong आपने का किया है को यहाँ से match करना है उसके साथ जैसे मैंने match किया है Every step Like this You should write like this Then I will give you start Start your work